हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से all in one solution Hindi में। यह है आपका अपना चैनल, यहाँ मिलती है आपको सभी जानकारी हिंदी में। दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त नीरज आर्य। दोस्तों, आज हम आपके लिए एक नई वीडियो लेके आए हैं जो पशुओं के रोग से संबंधित है। उसके विषय में आज बात करेंगे हम। दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे आपको वीडियो मिलेंगी सबसे पहले सबसे जल्दी। <coughs> तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है पशुओं में खांसी की समस्या। खांसी यानी ब्रोंकाइटिस। ब्रोंकाइटिस में दोस्तों <coughs> उसके कुछ सिम्टम्स हैं, उसके लक्षण हैं। इस चीज़ को आप हम, हम आपको बताएंगे। पशुओं के संबंधित रोग जो हैं हम बताते रहते हैं अपनी वीडियो में। इस वीडियो में खांसी की संपूर्ण रोगों में एक बहुत बुरा रोग है। इस रोग के अंदर श्वास नली की तथा उसकी शाखाएं जो फेफड़ों में प्रवेश करती हैं, उनमें दाह होने से यह रोग उत्पन्न होता है। वृद्ध पशु, जो बूढ़े पशु हैं, उनकी वृष्टि में भीगने यानी बारिश में या किसी चीज़ में भीगने से या ठंडी हवा लगने से यह गर्मी सर्दी के बाद जो है मौसम बदलने पर ठंड लगने से यह रोग हो जाता है। दोस्तों, यह देखा गया है जब भी फेफड़ों की समस्या पशुओं में आती है, सर्दियों के मौसम में आती है। देखो, अक्टूबर का महीना चल रहा है, अब अक्टूबर महीने में जो है मौसम बदल रहा है तो ये समस्या बहुत ज़्यादा आएगी। इसमें बुखार भी बहुत जल्दी हो जाता है। दोस्तों, इसके लक्षण जो हैं, इसके सिम्टम्स जो हैं, उसके विषय में बात कर लें कि रोग की कैसे पहचान करेंगे, इसके लक्षण क्या हैं। केवल खांसना ही इस रोग का मुख्य लक्षण नहीं है। गले में घर घर की आवाज़ आनी, खांसते खांसते रोगी पशु हाँफने लगता है, सांस ऊपर नीचे चलने लगता है, पागुर अर्थात जुगाली करना जो है बंद कर देता है, खाना पीना सब त्याग देता है। और दोस्तों, इससे पशु की हालत जो है गंभीर हो जाती है, वो पशु जो है कमज़ोर हो जाता है। यदि चिकित्सा की बात बात करें, इसके इलाज के बारे में बात करें तो इसमें हम कुछ नुस्खे बताएँगे आपको, जिसमें नुस्खा नंबर पहला, तेल चट्टा एक भाग, यानी चट्टा का तेल एक भाग, तीसी का तेल छः भाग, मोम छः भाग, इन सबको मिलाकर पकाकर गले के नीचे इस तेल की मालिश करने से अत्यंत लाभ होता है। नुस्खा नंबर दो, तारपीन का तेल एक छटाक, तीसी का तेल तीन छटाक, इन तीनों तेलों को गर्म करके पानी के साथ खाली खांसी वाले रोगी को पिला देने से रोग नष्ट हो जाता है। नंबर तीन, नुस्खा नंबर तीन में है नौसादर, बाज़ार में मिल जाएगी आपको दस रुपये की पचास ग्राम का रेट है इसका। सौंठ अजवाइन एक तोला लेकर एक पाव गर्म पानी में साथ पिलाना रोग को ठीक करता है। नुस्खा नंबर चार, केले के सूखे पत्ते की राख दो तोला यानी चौबीस से पच्चीस ग्राम, मक्खन चार तोला और कच्चा दूध दस तोला यानी सौ ग्राम दूध लगभग खांसी वाले पशु को देने से खांसी ठीक हो जाती है। नुस्खा नंबर पाँच, भात यानी चावल, तीसी तथा भूसी के मांड के साथ कसीस का चूर्ण छः आने भर और चिरायता का चूर्ण पाँव छटाक मिलाकर खिलाना अति लाभकारी होता है। नुस्खा नंबर छः दोस्तों, गंधक के धुएँ से धुनी देते हैं, जिससे जो है खांसी पशु की ठीक हो जाती है। नुस्खा नंबर सात, एक छटाक मोम की डली लेकर कुछ आग के पत्तों के साथ लपेटकर रात को बबूल में दबा दो और प्रातःकाल कर मोम को पानी से घोलकर रोगी के पाँच, चार से पाँच दिन तक इसे दिन तक पिलाने से लाभ होता है। एक छटाक सूखे अनार के छिलके, नुस्खा नंबर आठ, एक छटाक सूखे अनार के छिलके को पीसकर मक्खन के साथ मिलाने से खांसी नष्ट हो जाती है। जब खांसी सर्दी साथ हो तो निम्नलिखित औषधियाँ लाभ पहुँचाती हैं। जब खांसी और सर्दी एक साथ हों तो नुस्खे बदल जाएँगे। इसका नुस्खा नंबर एक लिखिए। गोल मिर्च, कबाब चीनी, सौंठ, जेठी मधु सबको एक एक तोला लेकर चार तोला मिश्री के साथ दोनों वक्त देने से लाभ होता है। नुस्खा नंबर दो, अडूसा, अदरक, प्याज और मिर्च एक चटाक लेकर पीसकर गर्म जल के साथ खिलाने से रोग खत्म हो जाता है। यह दवा दोनों वक्त देना आवश्यक है, सुबह और शाम। नुस्खा नंबर तीन, अदरक का रस और शहद एक साथ सेवन कराने से अति गुण दिखाता है, बहुत ज़्यादा लाभदायक है। मतलब अदरक का रस और शहद रामबाण है ये। नुस्खा नंबर पाँच, चार, अदरक का रस एक चटाक, गोल मिर्च का चूर्ण एक चटाक गुड़ के साथ खिलाने से खांसी और बुखार का नाश हो जाता है। अब दोस्तों, इसे खिलाना कि पशु को खिलाना क्या है? पशु को केवल बाँस के पत्ते ताज़ा खिलाएँ और पशु जो है भुंजा चावल, भुंजा उदड़ उड़द को देने से अत्यंत लाभ होता है। दोस्तों, अंत में इसकी जो है सावधानी के बारे में बात करेंगे। सावधानी इस ट्रीटमेंट के लिए है, सूखी घास देते रहना उचित होगा। आप इसे सूखी घास खिलाते रहें पशु को। सदा रोगों, रोगी को गर्म पानी दें, धूप में बचाएँ। बचाना बहुत लाभ पहुंचाता है, धूप से बचाना है, लेकिन सर्द स्थानों में रोगी पशु को नहीं रखना है, यानी ठंडे स्थानों में रखना, धूप से बचाना है। इस चीज़ का आप ध्यान कर सकते हैं। अर्थात कहने का मतलब ये है, जहाँ भी पशु बैठता है उसके नीचे पत्ती वगैरह जो है डाल लें, जिससे उसको सर्दी ना लगे। और चारों तरफ से जो है पल से ढककर उसका कमरे को सुरक्षित करना है, जिससे पशु को हवा न जाए, जिससे उसकी तबीयत और ख़राब हो सकती है। इस चीज़ का ध्यान रखें। <clears throat> दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। और हाँ, आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल का नाम है all in one solution in Hindi. मैं हूँ आपका दोस्त नीरज आर्य। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आपकी वीडियो देखने के लिए।